हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मैं शरद कुमार चौरसिया एक बार आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel career in action पे। लगन आपकी एडवाइस हमारी। आज है 3 मई 2022। आज के क्या Current Affairs हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे। उससे पहले आप सभी को ईद मुबारक। आज 3 मई है, आज ईद है, तो आप सभी लोगों को ईद मुबारक। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले बता दूं, अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं, नहीं सब्सक्राइब किया है तो जुड़ जाएं, ठीक है। और इसका पीडीएफ लेने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं और इंस्टाग्राम आईडी पे भी जुड़ सकते हैं जो कि career-in-Action नाम से है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोग को लास्ट सेशन पे क्वेश्चन दिया गया था। क्वेश्चन था professor Amartya Sen received the Nobel prize in which field. जो प्रोफेसर अमर्त्य सेन थे वो किस फील्ड में नोबेल प्राइज़ पाए थे? तो यहाँ पे ऑप्शन है लिटरेचर, दूसरा इकोनॉमिक्स, तीसरा इलेक्ट्रॉनिक्स या डी जियोलॉजी। तो दोस्तों याद रखिएगा इकोनॉमिक्स के फील्ड में, ठीक है, इकोनॉमिक्स के फील्ड में वो नोबेल प्राइज़ पाए थे। ओके, 1998 में इकोनॉमिक्स के फील्ड में ये नोबेल प्राइज़ पाए थे जो प्रोफेसर अमर्त्य सेन जी थे। ओके, तो चलिए आज के पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है 3 मई 2022 इज ऑब्जर्व एवरी ईयर। आज अभी मैंने आपको विश भी कर दिया, ठीक है। तो हर साल 3 मई को हम लोग क्या मनाते हैं, ईद मनाते हैं, ठीक है। इसको और भी किस नाम से जाना जाता है, फेस्टिवल ऑफ ब्रेकिंग फास्ट, ठीक है। मतलब आज के दिन व्रत तोड़ते हैं जो हमारे मुस्लिम भाई लोग हैं, ठीक है। तो उन मुस्लिमों में आज ईद मनाया जाता है, ठीक है। जैसे अपने हिंदुओं में जैसे नवरात्रि मनाया जाता है, तो इसी टाइप का अपने मुस्लिम भाइयों लोग में ईद मनाया जाता है। तो आज फेस्टिवल ऑफ ब्रेकिंग फास्ट, यानी आज के दिन वो एक मंथ से मतलब वो रहते हैं, व्रत रहते हैं, ठीक है। तो और आज के दिन वो व्रत तोड़ते हैं, ठीक है। मतलब दिन भर कुछ नहीं खाते हैं, ठीक है। वो खाते हैं तो शाम में खाते हैं, और आज से क्या होता है कि वो फिर से रेगुलर बेस पे आ जाते हैं, ठीक है। तो ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है world asthma day is observe every year on. World asthma day हर साल हम लोग कब मनाते हैं? फर्स्ट ट्यूसडे ऑफ मई, जो मई मंथ का पहला ट्यूसडे होता है ना, तो हम लोग उस दिन वर्ल्ड अस्थमा डे मनाते हैं हर साल। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 कह रहा है Bihar CM inaugurates nation's first ethanol plant in which district. Answer हो जाएगा पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट ऑफ बिहार। बिहार के जो सीएम है कौन है? नीतीश जी हैं, ठीक है। उन्होंने अभी इनॉग्रेट किया क्या है? नेशन फर्स्ट इथेनॉल प्लांट, ठीक है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट जो बिहार में पड़ता है, ठीक। अच्छा, ये सेटअप किसके द्वारा किया गया है? ईस्टर्न इंडिया बायोफ्यूल, ठीक है, eastern India biofuel private limited के द्वारा किया गया है। कितना कॉस्ट लगा है? 105 करोड़ रुपीज़, 105 करोड़ का कॉस्ट लगा है, ठीक है। और ये कंट्री का पहला ग्रेन बेस्ड इथेनॉल प्लांट है, ठीक। अगर इथेनॉल का इथेनॉल का ये जो प्लांट है किस लिए किया गया है? इसलिए किया गया है क्योंकि हम लोग अभी टेक्नोलॉजी में ये आया है कि हम लोग पेट्रोल के मतलब पेट्रोल में ये इथेनॉल मिक्स करने से जो पेट्रोल है थोड़ा सा हम लोग कम यूज़ करेंगे, इथेनॉल भी यूज़ कर सकते हैं उसके जगह, ठीक है।
मतलब मिक्सिंग प्रॉपर्टी में, ठीक है। तो इससे अपना क्या हो जाएगा कि पेट्रोल का जो कंजप्शन है वो कम हो जाएगा। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है who has been appointed as MD and CEO of Shivalik small finance bank. MD और सीईओ बनाए गए हैं, अपॉइंट किए गए हैं किसके? शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के। आंसर हो जाएगा अंशुल स्वामी जी, ठीक है, अंशुल स्वामी जी। और ये किसके द्वारा अप्रूव किया गया है? आरबीआई के द्वारा। किसको रिप्लेस किए हैं ये? ये सुवीर कुमार गुप्ता को किए हैं, ठीक है, सुवीर कुमार गुप्ता जी को ये रिप्लेस किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है which Indian cricket player return as captain of Chennai Super King on first May 2022। एक मई 2022 को कौन सा क्रिकेट प्लेयर जो है वो वापस एज अ कैप्टन के तौर पे आया है चेन्नई सुपर किंग्स के टीम में? वही जो पहले थे अपने एम एस धोनी, सबको पता है। अभी जब एम एस धोनी ने रिटायर ले लिया था तो उसके जगह पे रवि-, रविंद्र जडेजा जी कैप्टन के तौर पे काम कर रहे थे, ठीक है। तो अब एम एस धोनी जी वापस return as a captain of Chennai Super King की तरह आ गए हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है which state cabinet has approved the gene bank, a first of its kind project in India for biodiversity conservation. Answer हो जाएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने अभी अप्रूव किया है एक जीन बैंक, ठीक है, जिसमें कि क्या होगा कि ये जो जीन बैंक है ये किस पे वर्क करेगा? ये फ्रेश वाटर पे, ग्रासलैंड बायोडाइवर्सिटी पे, प्रोटेक्शन पे, मैरीन क्रॉप पे और जो फॉरेस्ट एरिया है उसको, अ, सु-, मतलब मेंटेन करने के लिए ये, ये जीन बैंक लॉन्च किया है महाराष्ट्र सरकार ने, ठीक है। इसमें 172.39 करोड़ रुपए स्पेंड किए जाएंगे, ख-, लगाए जाएंगे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है which government has decided to build stadium in Neeraj Chopra's home town. जो नीरज चोपड़ा सभी को पता है, इन्होंने गोल्ड जीता था ओलंपिक में, ओके, कौन से फील्ड में? जेवलिन थ्रोइंग फील्ड में, ठीक। तो उनके जो होम टाउन है, जहाँ, अ, नीरज चोपड़ा जी का होम टाउन है, वहाँ पे एक स्टेडियम बनाने जा रहा है। तो कौन सा सरकार बनाने जा रहा है? तो वो कहाँ के थे? हरियाणा के थे, तो जाहिर सी बात है हरियाणा सरकार ही बनाएगी वहाँ पे, ठीक है। और उसको लगभग 10 करोड़ का मतलब प्रोजेक्ट है ये, ठीक है, 10 करोड़ रुपए खर्चे होंगे इसमें, ये स्टेडियम बनाने में। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन 8 की तरफ बढ़ते हैं। 8 कह रहा है Air Asia to merge with Air India by which group. Air Asia अभी मर्ज हो गया है एयर इंडिया से किसके, कौन से ग्रुप के द्वारा? आंसर हो जाएगा टाटा ग्रुप के द्वारा, ठीक है। टाटा ग्रुप के द्वारा एयर इन-, जो टाटा, अ, अभी आप सभी को पता है कि जो एयर इंडिया है ये टाटा ग्रुप का ही है, ठीक है। तो जो एयर एशिया है ये एयर इंडिया के साथ मर्ज हो गया है, और ये एयर एशिया जो है ये कहाँ का है? ये मलेशिया एयर ग्रुप का है, ठीक है। तो मलेशिया एयर एशिया ग्रुप जो है ये एयर इंडिया के साथ म-, वो मर्ज हो गया है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है which bank is planning to prepare a farmer distressed India to identify, track and support distressed farmer. Answer हो जाएगा NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development.
नाबार्ड ने अभी प्लान, नाबार्ड ने भी मतलब प्लानिंग किया है, क्या प्रिपेयर करेंगे ये farmer distress index to identify track and support distress farmer. मतलब जो डिस्ट्रेस फार्मर होते हैं जिनको उनको सपोर्ट करने के लिए, मतलब जो उनकी लागत होती है उनको प्रॉपर तरीके से लोन दे, लोन प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। और जैसे कभी-कभी फसल ख़राब हो जाती है तो उस चीज़ के लिए प्रॉपर सपोर्ट करने के लिए अभी नाबार्ड ने ये प्लानिंग किया है कि ये डेवलप किया जाएगा सपोर्ट डिस्ट्रेस फार्मर, ठीक है। अच्छा, ये आपका जो नाबार्ड के ये हैं, कब, कौन है, जी आर चिंताला जी चेयरमैन, ठीक। नाबार्ड के चेयरमैन कौन है याद रखिएगा, जी आर चिंताला जी हैं। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, नाबार्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। अच्छा, स्टेब्लिश कब हुआ था, 12 जुलाई 1982 में हुआ था, याद रखिएगा। जैसे ऐसे इस टाइप के जो होते हैं ना संस्थान जो होते हैं, नाबार्ड हो गए, ठीक है, और भी टाइप के जो संस्थान होते हैं, उन सब चीज़ का आप ये इस्टेब्लिशमेंट और कौन चेयरमैन है वो याद रखा करिए, ठीक है, पढ़ लिया करिए, हर, हर 10-15 दिन में एक बार रिवाइज किया करिए, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, एक ना एक क्वेश्चन उठा के दे देता है एग्जामिनर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, Red Shield Centre for Excellence and Wellness has been established in which district of Manipur. अभी Red Shield Centre Excellence and Wellness कहाँ पे एस्टेब्लिश किया गया है, मणिपुर के कौन से डिस्ट्रिक्ट में, याद रखिएगा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट में, जो मणिपुर में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है, which university has top the Times Higher Education Impact Ranking. कौन सा यूनिवर्सिटी अभी टॉप किया है Times Higher Education Impact Ranking में? आंसर हो जाएगा यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी, ठीक है। यूनिवर्सिटी ऑफ सिडनी ने टॉप किया है Times Higher Education Impact Ranking में, क्लियर। तो ये आपके आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs थे। बाकी कल के सेशन पे हम लोग मिलेंगे, जैसे कि हर रोज़ मिलते हैं, ठीक है। आप लोग तैयारी करते रहिए, लगे रहिए जोरों शोर से। एग्जाम का एकदम समय आ गया है, सारे एग्जाम अभी हो रहे हैं, ठीक। तो आप लोग लगे रहिए, बस कुछ दिन के बाद है एग्जाम क्वालिफाई हो जाए। और चलिए ठीक है, बाकी कल के सेशन पे हम लोग मिलते हैं। और जाते जाते आपको क्वेश्चन देता जाऊँ, क्वेश्चन है, who has been awarded the Pink Lady Food Photographer of the year 2022 award, ठीक है। तो इसका कमेंट बॉक्स पे आप लोग कमेंट करके आंसर दीजिएगा, बाकी हम कल बताएंगे कि इसका करेक्ट आंसर क्या है, ठीक है। बाकी आप लोग पढ़ते रहिए, ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।